हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जो पढ़ने वाले हैं वो है हमारे पास एग्जांपल है show that the function f x बराबर sine x for all x belongs to R is differentiable everywhere. ये कोई फंक्शन है हमारे पास, क्या है फंक्शन एफ एक्स बराबर साइन एक्स। इसको हम एग्जांपल ले रहे हैं, हम शो करेंगे कि कोई फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल है, किस तरह से शो करते हैं और उसका डिफरेंशिएशन क्या होता है। तो हमने फंक्शन यहाँ पे एग्जाम्पल के हेल्प से समझ रहे हैं। तो एफ एक्स बराबर साइन एक्स ले लिया, जो कि हमारे पास for all x belongs to R define है और ये डिफरेंशिएबल है एवरीवेयर, हर जगह डिफरेंशिएबल है, हमें ये शो करना है। तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं। Let c be a real number, कोई सी हमने कोई एक real number, arbitrary real number ले लिया, कोई भी रियल नंबर जो कि एक्स को डिफाइन कर रहा होगा, यानी फोर एक्स जो दिया हुआ है इसके लिए हमने एक पॉइंट ले लिया सी, कोई भी पॉइंट हो सकता है वो। Then f dash c plus zero यानी कि राइट हैंड डेरिवेटिव, इसका राइट हैंड डेरिवेटिव क्या होगा, limit x tends to c plus f x minus f c upon x minus c. तो राइट हैंड डेरिवेटिव देख रहे हैं तो c plus h, f x को किससे चेंज करेंगे वो है सी प्लस एच, तो f c plus h minus f c upon h. तो जहाँ पे एच क्या है greater than zero, strictly greater than zero कोई नंबर है, तो यहाँ से हो गया हमारे पास sine c plus h minus sine c upon h. तो यहाँ से हम क्या, इसको क्या लिख सकते हैं फ्रेंड्स, हम sine c plus h minus sine c को two cos c plus one by two h sine one by two h. इसको हमने किस तरह लिखा है फ्रेंड्स, इसको हमने जो सिंपली जो चेंज किया है वो क्या है sine c plus one by two h plus one by two h minus sine c plus one by two h minus one by two h. तो ये हो गया sine a plus b minus sine a minus b, जो कि हमारे पास सिंपली होता है two cos a, two cos a sine b. तो इस फॉर्मूले की हेल्प से हमने इसको चेंज किया है। तो यहाँ से हमारे पास आ गया limit h tends to zero two cos c plus one by two h sine one by two h upon h. तो यहाँ से हम इसको क्या लिख सकते हैं, limit h tends to infinity cos c plus h by two या वन बाई टू एच इसको लिख सकते हैं, और जो टू को इसको हम नीचे ले गए तो वन बाई ये हो गया limit h tends to zero sine one by two h upon one by two h. अब यहाँ पे हमारे पास एक जो लिमिट होती है वो होती है limit theta tends to zero sine theta upon cos theta, so sine theta upon theta बराबर वन होता है। तो इसकी हेल्प से हमने यहाँ पे इसकी वैल्यू वन पुट कर दी, तो यहाँ और ये एच टेंड्स टू जीरो हो गया तो इस कॉस सी आ गया। अब हमने लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकाला, F dash c minus zero बराबर limit x tends to c minus f x minus f c x minus c limit h tends to zero f c minus h minus f c minus h. यानी कि हमने यहाँ पे क्या किया है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकाल रहे हैं तो एक्स को हम रिप्लेस कर देते हैं सी माइनस एच से। तो यहाँ से हो गया हमारे पास एक्स को जब रिप्लेस करेंगे सी माइनस एच से तो ये फॉर्मूला हमारे पास आ जाएगा। तो limit h tends to zero sine c minus h minus sine c और ये हो गया माइनस एच। तो limit h tends to zero two cos c minus one by two h sine minus one by two h. तो इसको भी हमने सिंपली इसी तरह से जो हमने ऊपर तोड़ा था इसी तरह से इसको तोड़ा है। तो ये इसको हमने किस तरह से तोड़ा है, साइन सी माइनस एच को हमने क्या लिखा है, sine c minus one by two h minus one by two h और sine c minus one by two h plus one by two h. इसकी हेल्प से हमने इसको जो साइन ये हो गया साइन ए माइनस बी और ये हो गया हमारे पास माइनस साइन ये a minus b sorry a plus b. इसकी हेल्प से हमने इसको सिंपली टू कॉस जो कि इसी तरह से इसकी तरह से two cos c minus one by two h sine minus one by two h upon minus h. इस एच को हम यहाँ नीचे ले जाएंगे तो और ये हमने cos c minus one by two h limit h to infinity sine minus one by two h upon minus one by two h. फिर से यहाँ पे साइन हमने ये फॉर्मूला लगा दिया limit theta tends to zero sine minus theta upon minus theta बराबर वन होता है। इसको हम फ्रेंड्स प्रूव भी कर सकते हैं। इसको प्रूव करने के लिए हम क्या करेंगे, साइन को हम ओपन कर देंगे, साइन के जब एक्सटेंशन करेंगे और उसके बाद हम लिमिट अप्लाई करेंगे तो भी हमारे पास ये आ जाएगा। अगर इसको हमें और ओपनली शो करना है तो इसको हम ओपन करके हम शो कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास ये हो गया हमारे पास कोस सी, इसका लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव भी हमारे पास कोस सी आ गया। अब फिर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों हमारे पास कोस सी हैं, cos c and cos c. तो यहाँ से हम कह सकते हैं जो, जो कि left hand derivative equal to right hand derivative, so हमारे पास इसका डेरिवेटिव, डेरिवेटिव जो होगा सी पे कोस सी होगा। तो इस तरह से ये हमारा इसको हमारे पास इसका डेरिवेटिव आ गया। यानी एफ एक्स का डेरिवेटिव जो होगा, अगर एफ एक्स साइन एक्स है तो एफ डैश एक्स क्या होगा, कोस एक्स। इस तरह से हम और भी फंक्शंस का डेरिवेटिव निकाल सकते हैं। ये हमारे पास जनरल भी होता है किसी फंक्शन का डेरिवेटिव निकालने का। Thank you friends.